Hey guys, welcome back to my channel Sadhanakirecipe. अगर आपके बच्चे भी घर पे एनी टाइम खाने का डिमांड करते हैं तो आप घर पे सूखे वाले कॉर्न ज़रूर से रखिए, ताकि आप बच्चों को बाहर का पॉपकॉर्न खिलाने के बजाय घर पे इजी और सिंपल तरीके से पॉपकॉर्न बना के खिला सकें। और घर पे बनाएंगे तो ज़्यादा हेल्दी भी होगा। तो चलिए देख लेते हैं कि पॉपकॉर्न बनती कैसी है। तो यहाँ पे हमने आधा कटोरी के करीबन सूखे हुए कॉर्न लिए हैं। इस कॉर्न में बिल्कुल भी किसी प्रकार का मसाला अभी तक तो ऐड नहीं हुआ है, बिल्कुल सूखे हुए कॉर्न हैं। तो आप देख सकते हैं कितने साफ सुथरे और सूखे हुए कॉर्न हैं। तो इसी कॉर्न से हम बनाने वाले हैं पॉपकॉर्न, वो भी घर पे। तो चलते हैं फिर गैस की ओर और इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे हमने गैस पर कढ़ाई चढ़ा के रख दी है। कढ़ाई जैसे ही गर्म होगी हम यहाँ पे डालेंगे एक चम्मच घी। अगर आप मेल्टेड वाले घी लेते हैं तो आप यहाँ पे दो चम्मच घी का यूज़ करें। तो चलिए जैसे ही घी मेल्ट हो जाएगी हम यहाँ पे डालेंगे कॉर्न को। तो यहाँ पे हमारी घी मेल्ट हो चुकी है, हम यहाँ पे डाल देंगे सारे कॉर्न को। कॉर्न डालने के बाद यहाँ पे हम डालेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। तो आपको नमक जितना पसंद है उसके हिसाब से आप यहाँ पे नमक ऐड कर सकते हैं। अगर आप इसे थोड़ा सा स्पाइसी बनाना चाहते हैं तो आ, आप यहाँ पे चिली फ्लेक्स या तो मिर्च पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। अगर आप इसमें थोड़ा सा कलर ऐड करना चाहते हैं तो आप यहाँ पे फूड कलर का भी यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमने चम्मच चला दिया है। उसके बाद हमें क्या करना है, बस ढक्कन लगाना है और इसे दो से तीन मिनट के लिए हमें लो टू मीडियम फ्लेम पे पका लेना है। तो देखिए बीच में भी हम इसे चेक कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, यहाँ पे हमें पॉपकॉर्न को पकाते हुए दो से तीन मिनट हो चुके हैं और सारे पॉपकॉर्न यहाँ पे हमारे पूरी तरह से बनके तैयार हो चुके हैं। तो देखिए हमने थोड़ा सा ही पॉपकॉर्न लिया, थोड़ा सा ही कॉर्न लिया हुआ था, उससे कितना सारा पॉपकॉर्न बनके तैयार हो चुका है। आप अगर घर पे मूवी वगैरह देख रहे हैं तो आप घर पे इजीली इस तरीके से पॉपकॉर्न बना के खा सकते हैं। तो है ना ये बहुत इजी रेसिपी, इसे आप कभी भी बना के खा सकते हैं। तो मेरे चैनल पे अगर नए हैं तो मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर से कर दीजिएगा। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thanks for watching.